नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम जिंदगी बने आसान में। दोस्तों, कहा जाता है early to bed early to rise makes the man healthy, wealthy and wise. ये बात में कितनी सच्चाई है इसके बारे में आज हम जानेंगे। कितना ज़रूरी है हमें अर्ली मॉर्निंग्स को एक्सपीरियंस करना, जाग कर उस मोमेंट को एक्सपीरियंस करना, उसके बारे में जानने के लिए हमारे साथ है अदिति बहन जी, जो कि एक एडुकेटर है। आइए उनसे बातें करते हैं। Om Shanti sister, welcome to our show.
Om Shanti.
Sister, early mornings ये कुछ लोगों के लिए एक लाइफस्टाइल है, कुछ लोगों के लिए एक सपना है <laughs> कि कभी हम ज़िंदगी में इस टाइम पे उठ पाएंगे अर्ली मॉर्निंग्स। कुछ लोगों के लिए एक I would say एक अर्ज है या फिर एक रेजोल्यूशन है जो कभी पूरा नहीं होता। ऐसे में अर्ली मॉर्निंग्स के बारे में आपकी क्या राय है?
देखिए, सुबह जल्दी उठना, जैसे हमारे बड़ों ने कहा कि early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise.
जी जी Yes,
तो एक्चुअल में सुबह का समय जो है वो हमारा अपना समय होता है।
राइट,
आज के जीवन में, आज के लाइफस्टाइल में जो हम सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं वो ये कि हम सब कुछ कर रहे हैं, अपने गोल्स को अचीव करने के लिए भाग दौड़ लगे हुई है और अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरों को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं, एवरीथिंग we are doing, और हो भी रहा है, लेकिन जो छूट रहा है वो खुद का जो हमें ध्यान रखना है, सेल्फ केयर है, उसके लिए सेल्फ रिफ्लेक्शन के लिए हमको टाइम नहीं मिल रहा है, अपने शरीर का ध्यान रखने के लिए हमें टाइम नहीं मिल रहा है।
जी, सेल्फ केयर,
तो अर्ली टू राइज का जो मतलब है कि makes man healthy, wealthy and wise, तो हेल्दी हेल्थ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है वो अर्ली आवर्स, साइंटिफिकली भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी जी,
अदरवाइज़ हमें टाइम भी वो मिल सकता है, एक एक्स्ट्रा टाइम है जिस पे हम अपने हेल्थ पे ध्यान दे सकते हैं और उसके अंदर हम अपनी कई ऐसी स्किल्स डेवलप करने पर भी हम टाइम दे सकते हैं जो अदरवाइज़ सारा दिन हमको अपने ऊपर काम करने के लिए टाइम नहीं मिलता है।
हम्म नहीं मिले। सो ट्रू सिस्टर, जब हम बात करते हैं अर्ली मॉर्निंग्स की, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा, कुछ लोगों के लिए एक ड्रीम लाइफ है कि हम कभी तो सुबह उठ पाएंगे। ऐसा नहीं है कि वो व्यक्ति रात को जल्दी नहीं सो रहे। कई बार मैंने ऐसे देखा है, मेरी एक फ्रेंड है, कॉलेज में थी मेरे साथ, उनको ना नौ बजे के बाद में नींद खुलती है, सुबह में नौ बजे तक उनको बिल्कुल नींद नहीं खुलती, उनको ऐसा एक हैबिट जैसा बन गया है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ चीज़ को एज ए रेजोल्यूशन लेते हैं कि हमें अर्ली मॉर्निंग करना है राइज। कई बार स्पेशली न्यू ईयर्स के वक्त ये होता है कि कल से सेकेंड ऑफ जनवरी मैं, या फर्स्ट ऑफ जनवरी से मैं सुबह छः बजे उठने वाली हूँ, राइट, या मैं तीन बजे उठने वाली हूँ, दो बजे उठने वाली हूँ। सबका अपना अपना एक गोल होता है।
लेकिन वो पूरा नहीं होता। तो इसके पीछे का क्या थॉट प्रोसेस है, अगर आप हमें सजेस्ट कर सके तो?
कोई भी चीज़ को एक हैबिट बनाने के लिए हमें कम से कम उसको 21 डेज़ तक पक्का दृढ़ निश्चय से करना चाहिए, दृढ़ता से करना चाहिए।
जी। 21 डेज, 21 डेज, ओके।
हाँ, क्योंकि हमारी सालों की हैबिट पड़ी हुई है एक पर्टिकुलर टाइम पर उठने की, और सालों की एक तो है हमारी शरीर की आदत पड़ी हुई है, एक हमारे सबकॉन्शियस में भी ये फीड है ना, तो हम उसी के अनुसार काम करते हैं।
जी। जी। हाँ।
हमने आज के लिए तो चलो सोच लिया कि हम इस साल से अब हम जल्दी उठेंगे, लेकिन जो पुरानी हैबिट्स हमारी डेवलप हुई हुई हैं, वो हमारी जो बायोलॉजिकल क्लॉक तैयार हुई हुई है, तो उसके कारण से हम उठ नहीं पाते।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। राइट।
अच्छा, अब हम 9 बजे उठने की आद, हमें आदत है, हम उठना चाहते हैं कि हमें 6 बजे उठना है, लेकिन हम सो उसी टाइम पर रहे हैं, तो शरीर को तो आराम चाहिए ना, उसकी तो अपनी साइकिल सेट है, तो उसको हमें धीरे धीरे शिफ्ट करना पड़ेगा।
जी। राइट। <laughs> बिल्कुल। जी। हम्म।
हम सपने बड़े देख लेते हैं, लेकिन उसके लिए कोई फिजिकल लेवल पर भी चेंज नहीं लाते हैं और मेंटल लेवल पर भी चेंज नहीं लेकर आते हैं।
राइट।
सिर्फ हम सोच लेते हैं नया साल है ना तो हमें कुछ नया सोचना है, या आज मेरा जन्मदिन है ना तो मैंने कुछ नया करना है, लेकिन वो नए करने के लिए पुरानी हैबिट्स को ब्रेक करने के लिए भी तो शुरुआत करनी पड़ेगी ना।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
तो सबसे पहले इसके अंदर इम्पॉर्टेंट ये, अगर हम जल्दी उठना चाहते हैं तो हमें सोना भी टाइम से पड़ेगा, तो हमें अपनी साइकिल को थोड़ा पीछे करना पड़ेगा।
राइट। <laughs>
तो कई बार किसी ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही, मुझे बहुत अच्छी लगी, कि अगर आपको 6 बजे उठना है तो आप अलार्म कितने बजे का लगाएंगे?
5:30?
5:30। <laughs> ये भी एक प्रोग्रामिंग है कि आधे घंटा तो मुझे लगेगा ही उठने में, बटन जाएगा।
<laughs> ये भी एक प्रोग्रामिंग है। स्नूज़ पे बटन जाएगा।
तो ये भी एक हमने एक संस्कार बना रखा है कि आधा घंटा तो मुझे लगेगा ही।
राइट। राइट। राइट।
तो वो आधा घंटा ना हम आराम कर पाते हैं ना हम उठते हैं, वो बिल्कुल वेस्ट ऑफ टाइम हो जाता है।
राइट।
तो ये बात तो हम और डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे इम्पॉर्टेंट बात जो मैं बताना चाह रही हूँ कि अगर हमें 6 बजे उठना है तो हमें अलार्म लगाना पड़ेगा 10 बजे का, रात के 10 बजे का।
जी।
अब आप कहेंगे ये बड़ी फ़नी बात है कि रात के 10 बजे का अलार्म क्यों लगाना है, क्योंकि वो आपको याद दिलाएगा कि now it's sleeping time.
<laughs> Okay, wow! I have never heard this before. मैंने कभी नहीं सुना ये पहले।
<laughs> तो this is a very beautiful thing, मुझे भी अच्छी लगी इसलिए मैं शेयर कर रही हूँ कि 10 बजे रात को अगर हम सोने का अलार्म लगाएं, क्योंकि हम ये भूल जाते हैं हमें सोना कब है।
<laughs> okay, या जी, जी। राइट,
उठना तो याद रहता है कि मैंने अलार्म लगा रखा है, लेकिन उसके लिए सोना कितने बजे है, और वो हमें आजकल नींद आती नहीं है।
राइट। हुँ, बिल्कुल। और जैसे ही हम बेड पे जाएँगे, मैं सच बताऊँ, मेरी वो मैं फ्रेंड की उनकी बात कर रही हूँ, वो ना क्या करते हैं 9:30 जाते हैं बेड पे, 9:30 से लेकर के 10 ओ क्लॉक तक फ़ोन पे सारा चेक करेंगे, क्या ईमेल आया, क्या है कि फेसबुक पे क्या है, इंस्टा पे क्या है, हर जगह पे।
हम्म,
10 बजता है, पता है अभी सोना है, लेकिन और दो वीडियोस देख लेती हूँ, देखते देखते ग्यारह, साढ़े ग्यारह, पता भी नहीं चलता कब उधर तक टाइम चला गया।
हम्म। यही तो प्रॉब्लम है आज के लाइफस्टाइल की, और स्पेशली ये स्क्रीन देखने की जो हमारी आदत है।
एब्सोल्युटली।
इनफैक्ट होना ये चाहिए कि अगर हम वाकई ही अपने जीवन में कोई पॉजिटिव चेंज लाना चाहते हैं तो सबसे पहला चेंज तो यही करना चाहिए कि रात को सोने से आधा घंटा कम से कम पहले आप मोबाइल को अपने से दूर कर दीजिए। उसके पीछे साइंटिफिक रीजंस हैं। आज तो इतनी रिसर्चेज हो चुकी हैं इसके ऊपर कि जो हमारे फ़ोन से ये ब्लू लाइट एमिट होती है है ना, it's now very common, everybody knows this, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं कि ये लाइट जो है वो हमारे स्लीप हार्मोन, जो मेलाटोनिन हार्मोन हमारे ब्रेन रिलीज़ करता है, और वो कब रिलीज़ करता है?
जी। या very common, everybody knows it. Right. जी।
जब अंधेरा होने लगता है।
राइट।
जैसे जैसे शाम बढ़ती है, अंधेरा होने लगता है, तो वो हार्मोन रिलीज़ होता है जो हमें सोने में मदद करता है।
राइट। हम्म।
अब जैसी ये जो ब्लू लाइट होती है वो उस हार्मोन के सिक्रीशन को डिले भी करती है और रोकती भी है, कम भी कर देती है।
हाँ।
तो जिसके कारण से अगर आपने सोचा आप साढ़े नौ बजे बेड पे तो चले गए, ये सोच के चलो आधे घंटे में, ये भी हमारा एक बिलीफ सिस्टम है, उठने के लिए भी आधा घंटा चाहिए, सोने के लिए भी आधा घंटा चाहिए, लेकिन वो उस आधे घंटे में आपने इतना ब्रेन को स्टिमुलेट कर दिया, वो आपका हार्मोन सिक्रीशन भी बंद हो गया और ही उसकी जगह ब्रेन इतना स्टिमुलेट हो गया, इतनी आपने ईमेल्स पढ़ ली, पढ़ने के बाद जो उसमें कंटेंट है वो भी तो जग गया ना, कल ये करना है, वो करना है, ऐसे करना है, इससे ये मीटिंग करनी है, आज ये बात हुई थी, उसके अलावा आपने कुछ वीडियोस देख लिए, तो all together your brain is so much stimulated कि वो तो एक नए दिन की शुरुआत करने के लिए रेडी हो गया और आप उसको कह रहे हो अब सो जाओ।
सोने के लिए भी आधा घंटा चाहिए। राइट। हम्म। हम्म। राइट। सोचो। <laughs>
तो दो अलग एनर्जीज काम कर रही हैं, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है आधा घंटा पहले, वैसे तो एक घंटा होना चाहिए, लेकिन आधा घंटा पहले तो कम से कम शुरू करें कि हम सोते टाइम कम से कम मोबाइल ना देखें।
ट्रू, ट्रू। या और मिनिमम। बिल्कुल। सिस्टर एक और चीज़ जो मेरे साथ ही हुई थी मैं आपको बताना चाहूँगी, कॉलेज के वक्त ये मेरे साथ बहुत होता था, स्पेशली जब एग्ज़ाम्स आने वाले होते थे। कल के दिन मैं क्या पढ़ने वाली हूँ वो सारा मैं लिस्ट बनाती थी सोने के पाँच दस मिनट पहले कि मुझे कल ये करना है, कल ये सब्जेक्ट ख़त्म करना है, कल सब्जेक्ट तो सेम एग्ज़ाम के हिसाब से उसमें ये चैप्टर ख़त्म करना है, ये रह गया, ये रह गया, वो काम, वो मैथ्स, वो वाला मैथ्स का सम भी करना है, टू मच हैपनिंग। और हम प्लानिंग दस मिनट पहले जो सोने के करते हैं तो उसी थॉट में ना मुझे रात भर नींद में वो घूमता रहता था कि मुझे ये करना है, मुझे ये करना है, कल ये करना है, I need to get up on time. तो वो सारा प्रेशर लेकर के मैं सोती थी, तो वो भी एक प्रॉब्लम करता था।
इसके अंदर दो चीज़ें हैं। पहली तो वैसे ऐसी बात नहीं है, अगले दिन की प्लानिंग करना अच्छा रहता है, लेकिन अगर ये परेशान कर रहा है या टू मच थिंकिंग हो रही है इसकी वजह से, तो प्लान को करने के बाद एक और एक्टिविटी बीच में करने की ज़रूरत है, क्योंकि डेफिनेटली जो लास्ट चीज़ होती है वो हमारे नींद में रहती है।
जी। राइट। वही याद रहता है।
तो अगर हमें मान लीजिए थोड़ा सा एग्ज़ाम से डर लगता है तो हमने पहले उसकी प्लानिंग करी तो वही चीज़ें शायद आ रही हैं, नहीं तो अदरवाइज़ ये कई बार हमारे माइंड को सेटल करने में भी हेल्प करता है कि okay today I have to do this.
जी। जी।
तो अब हमें क्या करना है कि जस्ट सोने से पहले।
ओह!
आप कुछ और कर सकते हो, जैसे कुछ अच्छा पढ़ के कोई अच्छी कोटेशन पढ़ लो, हाँ, या कुछ अच्छा मैसेज उसके ऊपर चर्न करो थोड़ा सा, उसके बारे में सोचते सोचते सो।
हम्म। ओह। हम्म।
या ग्रैटिट्यूड जर्नल सबसे अच्छा ये है कि कम से कम तीन बातें आज सारे दिन में जो अच्छी हुई, तो आपका वो लास्ट थॉट जो है वो बहुत लाइट हो जाएगा, प्लेजेंट हो जाएगा, और रात को भी अगर ऐसा कोई विचार आता है तो वो आपकी नींद को अच्छा ही बनाएगा, राइट।
ओह वाओ। जी। हम्म, ब्यूटीफुल सिस्टर।
तो इसके अंदर ये बहुत ज़रूरी है जो आपने बात कही कि जैसे आ, वो रेजोल्यूशन भी करते हैं, उसके अंदर भी मैं ये पॉइंट कहूँगी कि कहीं ना कहीं हमें अपने माइंड को मोटिवेट भी करना है सुबह उठने के लिए कि आ, जब हम सुबह उठने के लिए रात को हम सोचते हैं कि आ, मुझे इतने बजे उठना है, तो व्हाट इज़ द मोटिवेशन, मैं क्यों उठूँ?
हम्म। राइट। राइट।
तो अपने माइंड को ऑक्यूपाइड करने के लिए हमें कुछ बातें नोट करनी चाहिए, एक प्लान देना चाहिए कि हम सुबह उठ के ये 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 करेंगे।
हम्म। ओके।
सिर्फ उठना है, एक्सरसाइज करना है, कई बार सिर्फ एक्सरसाइज करने को दिल नहीं करता है ना, क्योंकि आदत भी नहीं होती हमें इतने समय से।
राइट। बिल्कुल नहीं होती, राइट।
तो हम उसके कुछ फ़ायदे अपने आप को दिखाएं, तो वो विजुलाइज करते हुए हम सोएं, राइट।
राइट। बिल्कुल।
और इसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने भी अपने लिए यूज़ करी और ये कईयों को हेल्प करती है। जैसे हम Spiritual उसमें समझते हैं कि I am the soul, तो I am the master of this body.
राइट। Okay.
तो मैं रात को जब ये कहकर सोती हूँ, I the soul am the master of this body, इस बॉडी को मैं जितने बजे उठाऊंगी ये उतने बजे उठेगी।
Wow.
I am the master of my mind, मैं मन को जो कहूँगी it will be alert to do that, to take my command, is my best friend.
Right. Right. Beautiful.
तो मैं ऐसे अपने आप को जब कह के सोती हूँ, मन सुबह हमें इतने बजे उठना है, ठीक है, हम दोनों को मिलके इस शरीर को उठाना है and we have to work out with this body.
Beautiful.
तो जब हम अपनी इस तरह से प्रोग्रामिंग करते हैं और एक पर्पस देते हैं कि हमें सुबह में क्या करना है, तो उसमें बहुत ब्यूटीफुल है M E M.
Right. राइट. Okay.
M E M ये याद रहेगा, मेमोरी का शॉर्ट फॉर्म है एम ई एम।
Ji. Ji. जी।
तो फर्स्ट एम जो है दैट इज़ meditation.
ओके।
हम जब मॉर्निंग में उठते हैं तो हमें मेडिटेट करना चाहिए, और meditation में क्या करना चाहिए, उसके अंदर एक तो पॉजिटिव अफर्मेशंस, आपको सारे दिन में जिन एनर्जीज़ की, जिन शक्तियों की ज़रूरत है, जैसा आप अपने आप को सक्सेसफुल होना देखना चाहते हैं, जो काम अपना टाइम पर करना चाहते हैं, वो सब कुछ आप विजुलाइज़ करें उस टाइम पर।
Okay. ओके. Right.
क्यों? क्योंकि उसको उस समय को ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं। ब्रह्म मुहूर्त एक्चुअली में वो टाइम होता है सनराइज़ से लगभग दो घंटे पहले का समय होता है ब्रह्म मुहूर्त।
जी।
और उसको ब्रह्म मुहूर्त क्यों कहते हैं?
हम्म।
क्योंकि ब्रह्मा मीन्स द क्रिएटर।
ओके।
वो मुहूर्त, वो समय जिस समय आप कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं और जो आप क्रिएट करेंगे इन योर माइंड वो आप फिजिकल वर्ल्ड में मैनिफेस्ट कर पाएंगे सारे दिन में।
जी।
It's जस्ट लाइक कि आप सारा दिन आप जैसा चाहते हैं उसका ब्लूप्रिंट तैयार करने का जो समय है वो अपने मन में उसको विजुलाइज कीजिए।
वाह,
तो meditation में वन थिंग इज़ खुद को, अपने आप को ये कमांड देना, ये अफर्मेशन देना, I am the master of my mind, हाँ, I am a successful being, I am a happy being, अपने को positive, I am healthy, I am wise.
बिल्कुल। या
तो ऐसी कुछ अफर्मेशन से दिन की शुरुआत करना, फिर अपने दिन को बड़ा ब्यूटीफुल तरीके से ऑर्गेनाइज्ड वे में अपने गोल्स को पाते हुए विजुलाइज करना।
हम्म ब्यूटीफुल।
तो इस तरीके से जब हम और परमात्मा का धन्यवाद करना, उनसे शक्तियों को रिसीव करना, तो ये अगर हम आधा घंटे का meditation भी करते हैं या let's say for beginning 15 minutes का भी meditation करते हैं, तो हमारे मन को भी, अब meditation में भी कई सोचते हैं ना क्या करें,
जी। बिल्कुल, क्योंकि उसमें ना एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है meditation में जो मैंने नोटिस किया है, नींद आती है।
हम्म,
क्योंकि अर्ली मॉर्निंग का टाइम है, आप कह रहे हैं जल्दी उठना है, भले हम रात को टाइम पे सो भी गए लेकिन फिर भी ना नींद आती है।
हम्म।
क्या ये
तो नींद इसलिए आती है क्योंकि हम मोस्टली क्या करते हैं meditation, जहाँ हम सो रहे हैं वहीं उठ के बैठ जाते हैं, तो वहाँ की वाइब्रेशंस जो होती है वो नींद की वाइब्रेशंस होती हैं।
<laughs> ओके। हाँ। जी जी।
तो उसके लिए पहले आपको उठ के I would say कम से कम फेस धोना और ब्रश करना, ये दो चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए।
हम्म। जी।
इससे हमारा ब्रेन जो है वो तैयार हो जाता है, ओपन हो जाता है।
वाह।
और फिर meditation में अगर हो सके तो नहा लें तो उससे अच्छा तो कुछ ही नहीं है, लेकिन हाँ शायद ये शुरू शुरू में करना मुश्किल होगा, तो कोई बात नहीं, कम से कम मुंह धो के ब्रश करके हम बेड पे नहीं बैठे, उससे अलग स्पेस पर हम बैठे, मे बी अगर कमरे से बाहर बैठ सकते तो बहुत अच्छा है।
राइट। हम्म। हम्म।
और मन में जब हम मन को काम दे दिया तो मन अलर्ट रहेगा, बॉडी को तो एक्टिव कर लिया, साथ में मन अलर्ट रहेगा तो नींद नहीं आएगी।
जी। ट्रू।
और आप इसके पक्का पक्का बेनिफिट्स देखेंगे, उसी दिन बेनिफिट्स देखेंगे। अगर एक ही दिन में आप बेनिफिट्स देखेंगे, अगर आप अपने मन को एकाग्र करके अपने सारे दिन को वैसे विजुलाइज करते हैं तो आप रिजल्ट्स देखेंगे, आप अपने काम को ज़्यादा एफिशिएंटली कर पाएंगे, टाइम से पूरा कर पाएंगे, एंड you will see जितना आपने प्लान किया उतना आप कम से कम कर पाएंगे अपने उस काम को, और विद एनर्जी।
एक ही दिन में? वाओ। वेरी नाइस। बिल्कुल।
तो एक है meditation, M for meditation, E for exercise.
Ji.
Half an hour at least हम एक्सरसाइज ज़रूर करें, उतना नहीं कर सकते तो 15 मिनट्स का टाइम ज़रूर दें।
Right.
Even it is just stretching your body, छोटे छोटी सी भी कुछ हम एक्सरसाइज घर में ही करें अगर बाहर नहीं जा सकते तो, इतना कम से कम ज़रूर करें, उससे भी हम सारा दिन बहुत एक्टिव रहेंगे।
Right. हम्म। Very nice.
And तीसरा एम जो है वो है मास्टरिंग योर स्किल्स।
ओके.
कोई भी ये सुबह का समय जो होता है वो कोई भी चीज़ आप सीखना चाहते हैं, जैसे स्टूडेंट्स के लिए पढ़ाई है तो मॉर्निंग आवर्स बहुत अच्छे हैं नया कोई लेसन सीखने के लिए।
सीखने के लिए।
और मैं ये बोलूँ, कई बार स्टूडेंट्स कहते हैं हमें नींद आती है, जैसे आपने अभी बात कही, और मैं खुद अपना एक्सपीरियंस बताऊँ, मुझे भी ऐसा ही लगता था, मैं लेट नाइट तो पढ़ सकती हूँ लेकिन मैं अर्ली मॉर्निंग नहीं पढ़ सकती।
जी। हम्म।
बट मैंने भी जब इन सब बातों को साइंटिफिकली समझा तब मुझे आया कि let me experiment.
या
I have always been a science student और मेरा माइंड उसी तरह काम करता है कि मैं एक्सपेरिमेंट करके ज़रूर देखती हूँ जो चीज़ मुझे क्लिक कर जाती है।
<laughs> ग्रेट। जी।
तो मैंने कहा मैं ये एक्सपेरिमेंट ज़रूर करूँगी और मैंने सुबह इसी तरीके से अपने आप को अच्छे से फ्रेश करके तैयार करके और फिर इसको समझते हुए कि इसके बेनिफिट्स अगर इतने लोगों को हो रहे हैं, अगर दुनिया के इतने सक्सेसफुल लोग कहते हैं कि सुबह वो एनर्जी होती है, तो मुझे भी वो एक्सपीरियंस करनी है।
तो मुझे क्यों नहीं?
वो विलिंगनेस अंदर से होनी चाहिए कि मुझे इसलिए नहीं कि उसने कहा अच्छा मैं ट्राई करती हूँ, ट्राई नहीं, लेकिन मुझे अपने बेनिफिट के लिए ट्राई करके देखना है कि ये होता ही है, जब औरों के लिए होता है तो मेरे लिए क्यों नहीं काम करेगा।
हम्म। राइट। ट्रू।
तो उस एनर्जी से जब हम इसको एक्सपेरिमेंट करेंगे एक विश्वास के साथ, तो हम अपने को मोटिवेट कर पाएंगे। तो E for exercise and M for mastering your skills. मैं आपको बताना चाहूँगी यहाँ पर, जब मैंने अपना नेशनल रिकॉर्ड बनाया था कैलकुलेशंस का, फास्टेस्ट कैलकुलेशन का, तो मैंने इसी टाइम को चूज़ किया था।
जी। ओह!
और मैं सुबह उठकर जब कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती थी, कोई दिन भर में कभी बेल, कभी बच्चे कुछ बोल रहे हैं, कोई ना कोई आवाज़ हमें डिस्टर्ब करती रहती है, आसपास एनवायरनमेंट में इतनी चीज़ें होती हैं, उस टाइम पर कुछ नहीं होता था, सिर्फ मैं अपने साथ और परमात्मा की याद में स्टार्ट करती थी।
जी।
पहले meditation करती थी आधा घंटा, उसके बाद मैं इस स्किल्स पे काम करती थी। तो मैंने देखा मैंने बहुत जल्दी इस जो अपना टारगेट रखा था उसको अचीव कर पाई। और मैंने ये इस चीज़ को एक्सपीरियंस भी किया कि उस टाइम हमारी कंसंट्रेशन पावर नेचुरल वे से भी ज़्यादा होती है और धीरे धीरे बढ़ती भी चली जाती है जब हम उसको प्रैक्टिस करते चले जाते हैं।
वाओ!
तो तो ये समय जो है ये वाकई ही क्रिएशन का समय है, आप जो क्रिएट करना चाहें।
How beautiful. बिल्कुल।
और इस समय को अगर हम सोकर बर्बाद कर रहे हैं, इट्स जस्ट लाइक कि कहते हैं ना ब्रह्मा उस समय जिस समय भाग्य बांट रहा हो, you can create your own fortune at that time, और उसको हम सो के बिता दें।
<laughs> रिया बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये एम ई एम अगर हम अपने को uh, रात को एक लक्ष्य देंगे कि हमें सुबह उठकर ये करना है उस टाइम के अंदर, तो हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है उसके अंदर एक प्रोग्रामिंग होती रहेगी और हम उठ पाएंगे।
बिल्कुल।
ये है पहले दिन दूसरे दिन के उठने के लिए जो अपने को ताकत भरनी है, लेकिन इसको कंटिन्यू हमने करना है ट्वेंटी वन डेज़ के लिए।
बिल्कुल। जी।
जब हम इसको कंटिन्यू करेंगे तो हमारे ब्रेन के अंदर क्या होता है, हमारा ब्रेन एक तथास्तु मशीन है, एक वरदानी मशीन है।
राइट।
और उस वरदान को अपने ब्रेन से कैसे प्राप्त करना है, उसकी विधि क्या है, वो ये है कि हम कोई भी काम जब शुरू करते हैं, चाहे हम थॉट लेवल पर कर रहे हैं या एक्शन लेवल पर कर रहे हैं, तो जब भी हम उसको चाहे थॉट लेवल पर क्रिएट कर रहे हैं, क्रिएट जब हम करते हैं तो हमारे ब्रेन में जो न्यूरॉन्स होते हैं वो एक अपना एक पाथवे क्रिएट करते हैं, उसको थॉट पे भी क्रिएट करने के लिए और प्रैक्टिकल में भी।
जी। ओके।
तो जब हम पहले दिन उठेंगे, हो सकता है हमें थोड़ी तकलीफ़ हो, थोड़ा एफर्ट ज़्यादा लगे, लेकिन जब हमने वो एक्शन किया तो उससे क्या होता है कि वो पाथवे क्रिएट होता है।
राइट।
अगले दिन फिर हमने उसी टाइम पर वो एक्शन किया, तीसरे दिन फिर एक्शन किया, तो लगभग हम जब सात आठ दिन तक इसको करते हैं तो हमारे ब्रेन के अंदर कुछ चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं।
हम्म। राइट,
और इसको कम से कम हम वैसे तो कहते हैं सेवन टू एट वीक्स अगर आप करो तो ये चेंजेस परमानेंट हो जाते हैं, परमानेंट हो जाते हैं।
परमानेंट हो जाए।
लेकिन ट्वेंटी वन डेज़ भी अगर आपने कर लिया तो कम से कम आपकी वो हैबिट डेवलप होनी तो शुरू हो जाएगी।
एब्सोल्युटली।
तो उसको, इस प्रॉपर्टी को कहते हैं, ब्रेन में जब ये स्ट्रक्चर हमारे जो हैं जब परमानेंटली बन जाते हैं तो इस प्रॉपर्टी को to change its structure according to what thoughts and actions we do, this is called neuroplasticity.
Okay.
तो न्यूरॉन्स जैसे प्लास्टिक जो होता है ना, एक बार शेप चेंज कर ले तो वापस नहीं आता, तो उसी तरीके से ब्रेन के अंदर भी एक नया स्ट्रक्चर तैयार हो जाता है।
जी, वही नहीं आता।
और जब ये स्ट्रक्चर तैयार हो जाता है तो it really helps us कि ये ये भी हमारा साथी बन जाता है एक तरीके से।
right. वाह!
इसलिए कहते हैं कि ब्रेन is a wonderful तथास्तु मशीन।
<laughs>
तो वो भी जैसे आपको वरदान दे देती है और आपके लिए ये कंफर्टेबल हो जाता है, ईजी हो जाता है। इसीलिए आपने जैसे कहा कईयों के लिए तो उठना कोई मुश्किल बात नहीं है, क्योंकि they have developed this habit.
बिल्कुल। बिल्कुल।
आज हम भी अपने आप को देखते हैं तो हमें कोई अपने से स्ट्रगल नहीं करना पड़ता, because first of all we know the benefits, secondly we have developed this deep rooted संस्कार सुबह उठने का।
या so true. या स्किल या बिल
और सबसे अच्छी बात यह है इस समय का जो मैजिक है, इसको मैजिकल टाइम भी कहते हैं, क्रिएटिविटी का टाइम भी कहते हैं, क्योंकि इस समय हम उस परमात्मा शक्ति के साथ जुड़ सकते हैं।
जी। ओह वाओ!
आप देखो meditation आप किसी और टाइम करने बैठोगे, कर तो हम किसी भी टाइम सकते हैं, लेकिन ये समय सबसे अच्छा क्यों कहा जाता है?
जी। राइट।
हमारे शास्त्रों में भी कहा जाता है कि ब्रह्म मुहूर्त का समय जो है या अमृत वेला का समय इसको कहा जाता है।
जी।
तो ये परमात्मा से कनेक्ट करने का समय, मतलब इस समय हम इजीली कनेक्ट हो सकते हैं।
वाओ!
तो वन रीज़न is कि इस समय सतोगुण हाईएस्ट होता है।
हुँ।
आप देखो दुनिया भर में जितने भी गलत काम होते हैं वो रात के समय में ज़्यादा होते हैं।
राइट।
रात के दो बजे तक भी, बारह एक दो बजे तक भी चलते हैं। उसके बाद ऐसे लोग जो होते हैं वो सब सो जाते हैं और देर तक सोते रहते हैं।
हुँ। <laughs>
और सुबह उठने वाले कौन होते हैं? या तो भगवान के भक्त होते हैं या Spiritual प्रैक्टिस करने वाले, meditation करने वाले, जनरली वो सुबह उठते हैं।
राइट,
तो सबसे पहली बात तो अधिकतर दुनिया तो उस टाइम सो रही होती है, तो उनके मन कम चल रहे होते हैं।
राइट।
तो जो वेव ट्रैफिक होता है, जिसको हम कहेंगे थॉट ट्रैफिक जो होता है, वो उस टाइम पर कम होता है।
हुँ। राइट, राइट।
जैसे आप अगर अर्ली मॉर्निंग अपने डेस्टिनेशन के लिए निकलो तो जहाँ दो घंटे लगते हैं दिन में पहुँचने में, आप आधे घंटे में भी पहुँच सकते हैं।
या
तो इसी तरीके से सुबह जो होता है वो वेव ट्रैफिक नहीं होता, और जो वेव्स होती भी हैं, जो वाइब्रेशंस हवा में होती भी हैं, वो भी सारी Spiritual वाइब्रेशंस होती है, positive energy, high level vibrations होती हैं, वो आपको और अपलिफ्ट करने में हेल्प करती हैं।
राइट, true. वाइब्रेशंस होते हैं।
तो ऐसे में जब हम परमात्मा को याद करने की कोशिश करते हैं तो बहुत जल्दी हमारा कनेक्शन लग जाता है, जिससे हम सारे दिन की शक्ति को अपने अंदर भर सकते हैं।
ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल सिस्टर।
सिस्टर, आज आपने बहुत सारा इन्फॉर्मेशन हमें दिया है, उसमें मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि अगर हम सुबह अर्ली उठते हैं तो उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा हमें ही होता है। हम फिज़िकली भी स्ट्रांग होते हैं, मेंटली भी स्ट्रांग होते हैं, स्पिरिचुअली भी स्ट्रांग होते हैं। Thank you so much for this beautiful insight sister. हम सभी इसको अप्लाई करेंगे। All thanks to you. Om Shanti.
Om Shanti.
दोस्तों, है ना ये कमाल की बात, सुबह का जो समय होता है वो आपका डायरेक्ट मीटिंग हो सकता है ईश्वर के साथ में। वो एक ऐसा समय होता है जब भगवान भी फ्री होते हैं, बहुत कम डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, आप उनके साथ जो रिश्ता क्रिएट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं और उनसे बातें भी कर सकते हैं सुबह के समय में, और आपको वो फील होगा कि भगवान आपको रिप्लाई भी कर रहे हैं अपने सूक्ष्म तरीके से। इस रिलेशनशिप को कभी मत भूलिएगा, ठीक है? इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में जिंदगी बने आसान। ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें जिंदगी बने आसान, brahma kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call 8094913487।